अस्टिकल दोस्तों स्वागत है जी कफरी फिर तो अपने यूटूब चैनल पीस्टेट स्टडी नोटस ते पर जी सो पीस्टेट वन और टू दी प्रेप्रेशन कर रहे हैं देली अजसी लेकर हैं जी संडे मॉग टैस्ट टू है जी इस तो पहले एक मॉग टैस्ट और काफ अन्दा लिंक तो नोट रिस्क्रिप्शन बॉक्स ची मिल जूगा जिना दी हर्प देना तूसी अपनी जड़ी त्यारिया हूँ कर सकते हो जी सो वीडियो वजिया लगए था प्लेज वातावद शेर और लाइक भी जरूर कर देया करो जी सो स्टार्ट करते हैं जी आज द इतिकल डालेमा और इतिकल रिजनिंग किस मनोव गयानी द्वारा प्रतिपादत किता गया अप्शन है जी जी जीन प्याजे बी है जी लारंस कोलबर्ग सी है जी ली वैगोस्ट की सी डी है जी अर इकसन जी सो इना सारे दी थिऊरी डिचल डेफ़क पयी है जी सो डिचल जडी यहां सी डी बीडियां वीडियो नोよねट्छे जाकर देख साकते ह। उस देविचे अपने चीजजाए डिचल डेफे जिकर किता है और यह जड़े नैतिक द्रकना, इथीकल डिलेमा और एथीकल रीजिनिंग जड़ा है एहे प्रतिपादत किता है जिए लारंस कोहलवरगदा ना जित्थे वी नैतिक ता दी गल आईगी उथे कोहलवरगदा सबंद किते न जरूर होएगा क्योंकि लारंस कोहलवरगदा ने सिर्फ कारेने कि नेतिक दूदा है कि ऐसी दूदा जिते किसे वेक्तिन ओ तो वद नातिक कमा दे विचो किसे एक कम नो जड़ा चुनना पेंदा, अपा कहानी पड़ी सी हाइजन वाली होदे विचे जदो डटेल दे विचे अपा वीडियो किती सी उसने अपने पत्नी नू बचाओन दे ली उदे कोल पैसे नहीं सी उसने द्वाईया चुराईया दूसरा कि एक पती नू अपनी पत्नी दी जान बचाओन दे वाली निया चुराईया दे बारे निरना लेन दे विचे शामल जड़ी चिंतन पर किरिया है सो थिंकिंग जड़ी पर किरिया है उन्हों नैतिक तरकना क्या है लारेंस कोलवर्ग ने उदे विच किया गया कि हाई जी ने चोरी करके सही किता या गल्त किता की चोरी करना सही है या गल्त है इस दे विच जड़ी उदी चिंतन पर किरिया लगी उसनों नैतिक तरकना दा नाम दिता है लारेंस कोहलबरग ने इथिकल रीजनिंग दा जी अगला कोश्चन है जी कोश्चन नमबर दो जीन प्याजे ने ग्यान आत्मक वकास दी किस अवस्था विच बच्चे आख कन अते नकनाल सोच देने से अपन पता है यह थे जो तो कोश्चन इस तरीके ना सी फ्रेम कर दें कि जीदे विच अपन पता लगे कोश्चन सिंपल होंदा कई वरी कि कोगनेटिव ड्यालमेंट दा सिधा आंत जीडा है किस तरह दिता गया है कि जीडा है यहां मतलब के जीडा है इन पयाजे ने केड़ा सी दा दिता कोगनेटिव ड्यालमेंट दा क्या नात्मक कव्कास दा कि बच्चे दे जाण दा विकास जीडा है किस तरह अन्दो दे ग्यान दे विच वद्दा किस तरह दा जोस्तिक कि में जुड़ दी जांदी ता उसने चार स्टेज़ां देती हाने जी इत्या पनुचारे स्टेज़ां दी भी रिवीजन हो जेगी स्वेद गती जा इंद्री जनक गामक अवस्था कहें देने सैंसरी मोटर पीरड ऑप्शन बेजी पूर्व क्रिया पर नाली प्री स्टेज़ान प्रापत कर देने अपनियां इंद्रियां दे रही आक नक कर दे रही स्वेदी गती के जेड़ा सैंसरी मोटर पीरड लिटी जी रो दो साल द हा उसने विच बच्चे आक पन ते नक देनाल सोचते रहा सवरी सेब क॥ जी एक क्ताब है किस दिल लिखी होई जी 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 एक तॉर्ण डी है जी वैगॉस्ट की सही अंसर आएगा जी ऑप्शन C अगला क्वेशन है जी क्वेशन नमबर चार लारेंस कोहलबर्ग दे संद्रम विच हेट लिक्या मिचूँ केड़ा कथन गलते है सो उस देना रिलेटर जड़ा नहीं है केड़ा कथन है अप्शन है जी कोहलबर्ग अमरीकी मनव गया निसी अप्शन बी है जी कोहलबर्ग ने प्याजेतों प्रॉआफटों के लारेंस कोहलबर्ग देनाल सबुन्दत नहीं है क्योंकि उसने प्रॉआफट प्रॉआफटों गयारा नहीं उसने प्री कन्वेंशनल लेवल है उसनों चार तू दास साल देविच वंडे आजी बाकी सारे अपने कई क्वेश्चनों रणगे कोलबर्ग कितों दा मगया नीसी अमरिका दा मगया नीसी किस तो प्रवावत हो के उसने नेतिक विकास दा जेडा थियोरी दित्ती ओ दित्ती जी प्याजे तो प्रवावित हो के और कोलबर्गने नेतिक विकास दियोरी आवस्था वाने ओ तीन वस्था वादे विच वंडे है जी अग्या जी क Tamara बच्च्चन नमबर पांच हां जी प्याजे अंसर बच्चया आदा चिंतन बालगां तो ऑच्च्च विचन पिन होंदा है बजाए डाये grandpa B है, A-Kार मूर्द परिपक्ता C परकार मातरा D है, A-Kार किसम सही अंसर है जी, option C परकार ते मातरा प्याजे दे अंसार बच्चे ने प्याजे दे अंसार बच्चे ने जिड़ा चिंतन है बालग जानी के वड़ेयां तो परकार दे विचे पिन हुनदा है बजाए मातरा दे तो quantity दे बजाए जिड़ा काइंड ओधी प्रकार किसम दे विच जड़ा है फर्कुरूंदा है सोच दे जड़े बच्चे ने प्याजे दे अनसार वड़ेयां जिनना ही सोच देने जड़े चिंतन है ठींकिंग है वड़ेयां दे बराबर है सोच दे उनना ही ने सिर्फ ओधे जड़ा है वो वड़ेयां जिनना ही सोच देने जड़ी ओधी मात्रा है वो वड़ेयां जिननी ही होईगी मैं जाने कि जड़े सोगलना सोच रेने था बच्चे भी सोगलना सोच रेने सिर्फ बच्चियां दा जड़ा लेवल है सोचन दा जड़ा परकार है वो होगँ ठीक है जी? पर उन्हें दे बड़े शौगला सोच रहेने था छोटे वी सोच रहेना चिर्फ finger प्रकार दे विचे पिन हंदा है बजाये मातरा दे । सिर्फ जड़ी परकार है वो अपड़े अपने लेवल दी क्वेश्चन नमबर 6 है जी एक पहली जमादा बच्चा सजा तो बच्चनली वड़्याना कहना मनदा है ता एहे जड़ा है लारस कोल बर्ग दी केड़ी स्टेज दी गला है अप्शने जी नातिक्ता जड़ा है वाला जड़ा विवारर हा हो करदा है सजा तो जड़ा है बचन दे लेजी फस्ट श्टेज दे बच्च जी नाक्स जी है जी क्वेश्चन नमबर 7 वेगॉस्ट की किस देश्दा मनसा गयानी सी Öप्शन है अगला कोश्चन है जी कोश्चन नमर अट जीन पयाज़ दे अनसार सिखन ली हेटली के में चो जरूरी की है अप्शन है जी बालगां दे वहारदा अवलोकन बी है जी इशवरी नयाँ उपर विश्वार सी है जी आपनाते मातापिता दा पुनर बलन डी है जी विदयार्थी द्वारा वातावरं दी सकिर्या खोजी सही अंसर है जी अप्शन डी जी सो जीन प्याजेदा कहना है कि बच्चे दे लई सिखन दे लई सब तो जरूरी है कि विद्यार्थी खूद जड़ा है वातावरन दी खोज करे और वातावरन तो सिखे जी एक्टिव खोज सकीरिया हन्दा एक्टिव सो एक्टिव खोज विद्यार्थी खुद करे ताही ओहो जड़ा उसते ग्यान दा जड़ा वादा हो होंदा क्वेश्चन नमबर नुए जी बच्चा दुनिया बारे अपनी समझ दी वर्तों करदा है क्थन है अप्षन है जी कोल बर्ग दा बी है प्याजे दा सी है बरुनर दा डी है जी फॉराइड अंसर आएगा जी अप्षन बी जी प्याजे दे अनुसार बच्चा कोरा कागज नहीं है ओहो समाज दे प्रती समझ रखता है बच्चा बिलकुल खल ली नहीं है बच्चा जड़ा है समाज दे प्रती अपनी समझ जड़िया हो रखता है question number 10 है जी पूरव नैतिक वस्था केड़ी हंदी option है जी 4 तो 10 साल B है जी 6 तो 12 साल C है जी 8 तो 14 साल D है जी 9 तो 11 साल so कोलबर्ग दी जड़ी पूर level of pre convention है ओहो उन्दा जी option A 4 तो 10 साल जी अगला question है जी question number 11 पाशा ही ग्यान दी चाबी है कथन किस्ता है option A जी वेगोस्ट की B है प्याज़े C है कोलबर्ग D है जी बरुनर सही answer है जी option A जी वेगोस्ट की दा करना है की पाशा ग्यान दी चाबी है पर प्याज़े जड़ा इस तो उल्ट है प्याज़े कहनदा है की जिनना बच्चे दा cognitive development जादा होएगा उनना ही उहो पाशानों ग्नितनों हर चीजनों जड़ा हो जादा सिखेगा पर वेगोस्ट की प्याज़े तो उल्ट है उस ता करना है की पाशा तो बेना जड़ा ग्यान नहीं हो सकता सो पाशा जड़ा है ग्यान दी चाबी है question number है जी बारा वस्तू स्थाईपुना प्याज़े दी ग्यान आत्मक विकास दे केड़े परादी मुख सेज़ता है option A है जी संवेदी प्रेरक B है जी पूरू संक्रियात्मक C है जी मूर्थ संक्रियात्मक D है जी अप्चारिक संक्रियात्मक so sensory motor pre operational, concrete operational और formal operation so जेकर इंग्लिश चे ज्याद कर लाँगे ता ज्यादा वजियार होगा सही अंसर है जी option A संवेदी प्रेरक so दूसरे साल दे विच जा के जड़ा वस्तू स्थाई पुना आ जन्दा है जड़ा है permanence एक परकारदा जड़ा चितर आपा कह सकते है के वस्तू दा बच्चे दे दमाग दे विच बन जन्दा है उस्तो पहले ये वस्ता दे विच पहले एक साल दे विच जड़ा है कि जो चीज उस्ते सामने हो चीज है गई ता गई बट जदों दूसरे साल चे बच्चा अंट न्दा है ता ओदे अंदर वस्तू दा है कि सथाई पुना permanence जड़ा हूँ आ जान्दे question number 13 question number 14 question number 14 development है विकास है उस विच सब तो वद योगदन होंदा है जिसनों प्याजे नहीं मनदा question number 15 है जी किस मनवगे निसार बच्चे दे ग्यानमत कि विकास विच अंतर के रिया social जड़ी interaction है दा बहुत वद्दा योगदन option है जी कोलवर्ग B है वैगोस्ट की CIG नप्याजे डी है जी फॉराइट अंसर आएगा जी option B वैगोस्ट की दा बनना है कि बच्चा जड़ा है सिख दा है उस ता जड़ा option नमबर के है जी 16 अभी प्रेयर ना लोड़ा तो शुरू होंदा है चेड़ा साथे सारे विच विदमान है जी मौटिवेशन है और जिरूरत नों पैदा हुंदी है जिस लोड़ नो वद्यारती सब्तो पहला पूरी करनी चाहेगा उस ता सबंद के से देना ला जी option ने जी सनमान प्राप्त करना दे लिए या सरीरक फिजिकल नीड वास्ते social नीड या option डी है जी आतम सिद्धी self acquisition सही अंसर आएगा option बी जी सब्तो पहली लोड़ जी है ओओ होईगी सरीरक लोड़ जी जी मैं पूख प्यास साथ हो गया सब्तो पहला जी लोड़ नो पूरी करना चाहेगा वद्यारती ओओ है सरीरक उस दी जो जरूरत है उसनों question number अगे है जी 17 सो इते कोई ना कोई mistake होगी जी इसनों बस ऐसे ही पढ़ लेना जी एक बच्चा रोना शुरू कर देता है जदों उस दी दादी उसनों उस दी माँ दी गोद विच्चों ले लेनी लेन दी है ताँ बच्चे दे रोंदा कार्न की है option है समाजिक डर social NXT B है जी पावनात्मक डर emotional NXT C है जी अदबत डर stranger option D है जी वक होंदा डर separation NXT सही अंसर है जी option B so emotional तरते बच्चा माँ देना जुड़े होया है सो उस दी जड़ा emotional NXT करके पावनात्मक डर करके जड़ा है बच्चा दादी दे कोड़ या होर किसी दे कोड़ नहीं जाना चौनदा अगे है जी question number 18 जी सख्यार थी व्यक्ति गत पिंतावानू दर सौनदा है इसलिए एक अध्यापक होना चाहिदा है option A जी सिख्छन अनुपाव परदान करना वाला बी है जी सख्त अनुशाशन करना वाला C है जी टेस्ट आंदी संख्यावदा वाला डी है जी सिख्छन दे यूनिफर्म पेच उपर जोर देना वाला सही अंसर है जी option A जी सिख्छन अनुपाव वाला परदान करना वाला अध्यापक होना चाहिदा है ना के सख्त अनुशाशन वाला जी ना ही टेस्ट आंदी संख्यावदा वाला अपन पता है कि एंडवीज्वली हर सख्यार्ती जड़ा है वक है अलग है कोई जल्दी सिख्धा है कोई पहला सख्धा है कोई मवनों सिख्धा है जो उस दे लिए कि यह अध्यापक जड़ा है वो सिख्छन अनुपाव परदान करना वाला होना चाहिदा जमात विच विशेदा प्रिचे दे लिए आपकनो पहली गतिविदी की करने चाहिदी अपशन है जी तरक अधार दी व्याख्या करना बी है जी उदेश्या दी सूचना देना सी है जी जुबानी विशे बारे दसना डी है जी चाक बोर्ड उपर विशा लिखना अंसर है जी उप्शन ए जी तरक अधार व्याख्या करनी अपने विशे दी सूच दे लॉजिक बारे दसना पहली गतिविदी होईगी ते आपक दी अपने विशे दा प्रिच्चा देन लिए क्वेश्चन नमबर है जी अगे बी जी कोहड़ बरक दे उनसर एक अधापक विद्यार थी विच मुलना दा विकास करदा है जो उस दे अंदर जड़ा है नैतिक मुल कैसकने आपकां कि उनना दा जड़ा विकास कर सकदा किमे जी अप्शनेगी तार्मिक अधापन दा महत्तव दसके बी है जी विहार दे न जाली गहाला पां बच्चे ना लाका दे पहला भिला भी मैं भी एलका करदा ना की बच्चेंदी फेवर दा अंसर ही देना है और ना ही अधापक दे फेवर दा क्यूंकि जड़ा जड़ा एचिड़ ये चैल्ड सेंटर एजूकेशन दा जड़ा है ओदे विच है कि पाठ पुस्तक दूर कर दी है, अप्शन है, समाजिक जिम्मेवारी B है, लिंग पेदपाव, C है, लिंग सूज, D है, लिंग समानता जी, अंसर आएगा जी, अप्शन B जी, लिंग पेदपाव, जो जेंडर डिफिरेंट है, असी मुंडे कुडी देविच जड़ा अंतर कर फर्क कर देविच, सोच नो एक जड़ी वदिया पाठ पुस्तक हो, दूर कर दी है, क्वश्चन नंबर के है, माता पिता नो छोटे बच्चेयां दे सिखन विच पूमका नवाउनी चाहिदी है, हमदर्दी पूर्ण, B है, निर्पक, C है, नाकरात्मक, यानि के D है जी, क्रियात्मक, एक्टिव, सही अंसर है जी, अप्शन A, हमदर्दी पूर्ण, बच्चे दियां पाउना नो समझ दे होए, अपा बच्चे नाल पहला गलका चोकें कि हमदर्द रहना बच्चे दे, हमदर्दी पूर्ण, यानि के उस दे नाल जड़ा है, अपा एक ज दर्द बनना, उसे दर्द नो मैसूस करना है, जी, क्वेस्चन नमबर अठ है, जी, अन्सौरी, तेही होगा जी, एक विद्यार्थी के इंद्रत जमात विच विच विद्यार्थी आम तौरते सिख दे हन, अध्यापकोलों B है जी, व्यक्ति कत तौरते, C है, ग्रूप वि सही अंसर, अप्शन D आएगा, जी, तो इंड्विज्विली विच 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 अते जानकारी सांजी करन दी अयोकता जी, सही अंसर आएगा जी, option दी, बच्चा जड़ा है, सुन नहीं साकदा, तो सब तो बड़ी ओधी प्रवल्म की है, कि दूजया अंदे नाल जड़ा है, क्योम्निकेशन, गल बात जड़ी है, नहीं कर सकदा, ना ही कोई जानकारी अंसर आएगा जी अप्शन डी लिखन दे नाल सबंदत विकार है जी डिस ग्राफिया लिखन सबंदी योगता है जी सही बच्चा लिख नहीं पहुंदा सही अंसर है जी अप्शन बी सिखन योगता लर्निंग डिस अबल्टी है जिसनों अपन जड़ा है डिसलेक्सिया कहने है जो तो बच्चा लर्निंग एदा दिस अबल्टी की बच्चा कनफ्यूज हुंदा है सिखन योगता है जिसनों डिसलेक्सिया कहने है जी क्वेश्चन नमर के बारा जी चोटियां कलासां दे बच्चा ली हेट लिकें विचों केड़ा विशावस्तूब दे रहे होना चाहिए अप्शने जी ठोस परमान वाला बी है जी मानता वाला सी है मौकी कुस्तत डी है ज जो कोई नहीं अंसर आएगा जी ठोस परमान वाला जी ठोस परमान वाला जी ठोस परमान वाला जो भी बच्चे में पां कराना हो ठोस रूप दे विचे सामने होना चाहिए ठीक है जी छोटे बच्चे वास्ते विशावस्तू जी ठोस परमान वाला होना चाहिए क्वेश् ना दार होना चहीद है question number कला है जी बच्चेयां विच माता पिता दे तता दा हस्तारन है option है जी वातावर्ण B है जी जीन C है वंश D है जी समानता answer है जी option C हैरी डिटी है जो भी बच्चेयां दे विच गुण माता पिता तो होंदेने बच्चे दे विच जान देने हस्तारन होंदा है उसनों हैरी डिटी कहन देने वंश कर दे next question है जी किस पड़ाते बच्चा अपने साथियां दे रे रहना पसंद करदा है option है जी कुशोर वस्था B है जी बालग वस्था C है शिशू वस्था अपने साथियां दे रहना दे रहना वजेरे पसंद करदा है जिसनों जड़ा है तुफानी वस्था भी किहा जन्दा है कुशोर वस्था नोर साब तो ज़्यादा जड़े चेंजिस ने इस वस्था दे विच देने जी जो एसी जी आज दे अपना मौक टास्ट वदिया लगा है तो प्लीज बत वद शेर लाइक करना और और होर वीडियो दे खंदली चैनल और सब्सक्रीब जुरू करना थैंक यू थैंक यू फू वाचिन दे वीडियो